मैं उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले के रानीगंज तहसील के अंतर्गत सराय नानकार गांव में मौजूद हूं, जो थाना कन्हई क्षेत्र के अंतर्गत आता है। हमारे ज़िले में एक ही दिन में आर्मी के दो जवानों ने शहादत पाई, जिसमें एक रितेश पाल जी और दूसरे चंद्रलोक तिवारी जी। रितेश पाल जी का तो राजकीय सम्मान के साथ काफ़ी आदर सम्मान किया यहाँ की जनता ने और सरकार ने भी, लेकिन चंद्रलोक तिवारी को यह अवसर न प्राप्त हो सका। हमारे बीच प्रतापगढ़ के पूर्व विधायक श्री ब्रजेश सौरभ जी हैं, आइए जानते हैं इसके पीछे क्या कारण है।
नमस्कार। ये प्रश्न आपका समीचीन लगता है, लेकिन एक चूक कहीं ना कहीं से ये हमारे जवान जो चंद्रलोक तिवारी जी का देहावसान हुआ, उनकी यूनिट के जो कमांडिंग ऑफिसर थे उनकी तरफ से थोड़ा सा या तो अनजाने में हो गया या प्रोटोकॉल की पूरी जानकारी नहीं थी। अगर जैसे ही प्रोटोकॉल की जानकारी रितेश स्वर्गीय रितेश पाल जी के मामले में वहाँ के कमांडिंग ऑफिसर ने पुलिस प्रशासन, प्रदेश शासन को सबको दिया, अगर वही प्रोटोकॉल पूरा यहाँ पर कराया गया होता तो संभवतः इस दुखद और निराशाजनक स्थिति से हम लोगों को रूबरू न होना पड़ता।
चंद्रलोक तिवारी जी को शहीद का दर्जा दिलाने के लिए आप लोग किस तरह का प्रयास करेंगे?
देखिए, मैं चंद्रलोक तिवारी जी को दर्जा मिले ये प्रयास अकेले कर, करना चाहूँगा तो संभवतः संभव नहीं होगा। इसके लिए जन भावनाओं का एक प्रदर्शनी प्र, प्रदर्शित करने का कोई एक उपक्रम होना चाहिए। वो उपक्रम आप लोगों को, परिजनों को और हमारे यहाँ जो क्षेत्रीय संगठन है इन लोगों को आवाज़ उठानी पड़ेगी। हम लोग उसमें अपनी आवाज़ और अपना समय दे करके उसको आंदोलन को और दूर तक ले जा सकते हैं और उसके निश्चितीकरण तक यानी उसके रिजल्ट तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं और उम्मीद करते हैं कि सफल भी होंगे, प्रोवाइडेड कि यह काम करने के लिए थोड़ा सा स्थानीय संगठनों और परिजनों को भी आगे, आगे बढ़त लेनी होगी।
चंद्रलोक तिवारी को राजकीय स्तर पर उचित सम्मान न मिल पाने के कारण यहाँ के जन मानस में काफ़ी आक्रोश व्याप्त है। प्रतापगढ़ के प्रशासनिक व्यवस्था में इस तरह की चूक किस प्रकार हुई, इसको तो हम नहीं जानते, लेकिन आने वाला समय ही बताएगा। मैं तो शहीदों के लिए इतिहास में जो कहा गया है कि शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर वर्ष मेले, वतन पर मरने वालों का यही बाकी निशान होगा।